हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno pova 5 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के power button को दबाए बिना आप अपने मोबाइल फ़ोन को restart कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन के power button को दबाए बिना आप अपने फ़ोन को restart कर सकते हैं। इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है स्पेशल फंक्शन, इस, इसको ऑप्शन को टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का ये ऑप्शन मिलता है, इसे आपको टैप करना है। अभी इस पेज में आपको है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट, इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन आपको टैप करना है, ठीक है। तो आपका एक ये पेज आता है, इस पेज में आपको ये पढ़ लेना है, ठीक है, अगर पढ़ना चाहते तो, नहीं तो आपको इसे सीधा अलाउ कर देना है, ठीक है। आपका एक और ये पेज आएगा, इस पेज में आपको नीचे गॉट it का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये जो एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट के सामने वाला बटन है ये आपका ऑन हो जाएगा, चालू हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ये बटन आपका ऑन हो जाएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन के सबसे नीचे देखिए यहाँ पर ये बटन एक ऐड हो जाता है, ठीक है ना, ये ह्यूमन टैप का ये बटन ऐड हो जाता है। ये बटन आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के सभी पेजों पे दिखाई देगा, आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इस बटन को आपको टैप करना है, ठीक है। तो ये बटन टैप करेंगे तो आपका एक ये पेज आएगा छोटा सा, इस पेज को आप लेफ्ट और राइट में स्लाइड कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं, इन सभी ऑप्शन का आप यूज़ कर सकते हैं। और देखिए इसमें एक बटन होता है ये पावर का, ये पावर का बटन आपको टैप करना है, ठीक है। अब आपका इस तरीके से पेज आ जाएगा, इस पेज में आपको restart का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, इससे आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है ना मोबाइल फ़ोन के power button को दबाए बिना आप अपने मोबाइल फ़ोन को restart इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस सेटिंग का आप अपने फ़ोन में ज़रूर यूज़ करके देखिए, ठीक है।